हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं AVSHESH का दूसरा भाग। अरे वो रही श्वेता। श्वेता तू कहाँ रह गई थी श्वेता? मैं तो मौत के मुंह में जाकर वापस आई हूँ पापा। शायद मौत को मेरा टेस्ट अच्छा नहीं लगा। कोई समस्या? ट्यूनिंग में गड़बड़ हो रही है, अलग अलग फ्रीक्वेंसी पकड़ में आती जा रही है। यह तरीका भरोसेमंद नहीं लगता। तो हमें प्लान बदलना पड़ेगा। हमें इस द्वीप पर खुद जाना होगा, और वह भी उचित यंत्र के साथ। चलो हम बाद में वापस आएंगे, बाद में कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए। ये नगर अब पूरी दुनिया के सामने आ चुका है। कुछ नहीं होगा, यहाँ के लोगों में इतना दम नहीं कि वे हमारा मुकाबला कर सकें। वे भागने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते। देखो मम्मी, वो रहा भैया। अरे आप लोग अभी यहीं पर हैं? हाँ, श्वेता पानी में गिर गई थी, इसको ढूंढने के लिए रुकना पड़ा। ओह, श्वेता पानी में गिर गई थी, तभी चंडिका इससे मिल नहीं पाई। चंडिका आई थी? ओह, आई मिस्ड हर। तबाही अनुमान से कहीं कम थी। रिक्टर स्केल पर 6.3 की तीव्रता वाले इस भूकंप के जा, इस भूकंप से जान माल का ज्यादा नुकसान नहीं हुआ है, पर राजनगर से लेकर राजनगर तक की तट रेखा पर कई इमारतों और सार्वजनिक सुविधाओं को नुकसान पहुंचा है। इसके बावजूद ज्यादातर लोग इस भूकंप के वरदान इस भूकंप को वरदान मान रहे हैं, क्योंकि इसके कारण समुद्र के अंदर छुपा एक ऐसा प्राचीन नगर बाहर आ गया है जो एक राज्य जितने बड़े एरिया में फैला हुआ है। सरकार ने इसकी सुरक्षा का जिम्मा सेना को सौंपने का फैसला लिया है। अब इस भूकंप पर हमसे चर्चा करने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं प्रसिद्ध भूगर्भ शास्त्री प्रज्ञान सहाय। दर्शकों को मेरा नमस्कार। तो प्रज्ञान जी, आपके इस भूकंप और उसमें उभरे प्राचीन नगर पर क्या विचार हैं? नगर के बारे में निश्चित तौर पर तो प्रमाणिक जांच के बाद ही कुछ कहा जा सकता है। बस अभी इतना कह सकता हूं कि यह नगर प्राचीन है। पर हाँ, इस क्षेत्र में ऐसा भूकंप आना आश्चर्य का विषय अवश्य है, क्योंकि ये क्षेत्र किसी भी फॉल्ट लाइन के आसपास तक नहीं है। मुझे तो ऐसा लगता है कि इसकी जिम्मेदारी जिम्मेदार प्रकृति नहीं बल्कि इंसान है, हम हैं। यूरोप। अरे आप कहाँ रह गए थे प्रोफेसर सिरी? हमने आपसे संपर्क करने की कितनी कोशिश की। आपका ब्रेन चाइल्ड प्रोजेक्ट सफल रहा। हमने 23 किलोमीटर लंबी विशाल सुरंग में अब एटॉमिक कणों को प्रकाश की गति तक पर टकराने का काम सफलतापूर्वक अंजाम दिया है। This hadron collider works. Good good. दरअसल मैं न्यूज़ सुन रहा था, इंडिया के मेरे होम टाउन में भूकंप आ गया है और भूकंप के कारण समुद्र की सतह पर प्राचीन शहर भी उभर आया है। कहीं ये हैड्रॉन कोलाइडर का असर तो नहीं प्रोफेसर सिरी? कहीं सचमुच कणों की टक्कर से एक ब्लैक होल जैसे गुरुत्व शक्ति वाले महाशक्तियों का निर्माण तो नहीं हो रहा है? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर ऐसा होता भी तो इसका असर यहीं पर होता, यहाँ से हजारों मील दूर भारतीय उपमहाद्वीप पर नहीं। लाओ मैं डेटा चेक करता हूँ, उससे सच्चाई सामने आ जाएगी। सच्चाई चाहे जो भी रही हो, विनाश तो हो ही चुका था। सबसे ज्यादा नुकसान कम्युनिकेशन इक्विपमेंट्स को पहुंचा है कैप्टन, पर अभी हमारे कमांडोज का ध्यान राजनगर पर भूकंप प्रभावित लोगों की मदद पर है। ठीक है, तुम रिपेयर की तैयारी करो, मैं समुद्र में उभरे प्राचीन शहर की छानबीन करता हूँ।
डेटा आ गए कैप्टन, देखो ये स्क्रीन काम कर रही है। इस प्राचीन शहर पर का क्षेत्रफल हमारे एक बड़े राज्य के बराबर है। इसकी अधिकतर इमारतें काफ़ी हद तक सही सलामत है। कार्बन डेटिंग प्रोसेस चल रही है, शाम तक रिपोर्ट आ जाएगी। फिलहाल तो आर्मी ने इस धरोहर की सुरक्षा का जिम्मा ले लिया है। गड़बड़ हो गई ना, अब हम शहर के अंदर कैसे जाएंगे? हमने दुनिया भर के प्राचीन शहरों पर अभिशप्त होने का ठप्पा लगाने में जो मेहनत की है वह अब काम आएगी। ये मरेंगे हमारी गामा किरणों के कारण, पर कोई निशाना निशाना निशान न मिलने के कारण या सांप के कारण हुआ समझा जाएगा। और फिर कोई इंसान किसी भी प्राचीन नगर में कदम रखने की हिम्मत नहीं करेगा। सर, हम यहाँ पर किस चीज़ से शहर की सुरक्षा करने आए हैं? पता नहीं जवान, शायद हमें यहाँ पर कब्जा बनाए रखने के लिए भेजा गया है। अरे ये क्या क्या हुआ? सर ये तो मर गए। व्हाट? और ये भी यहाँ पर कुछ रहस्यमय है, हेडक्वार्टर बात करनी होगी। सर हमारे कई जवान रहस्यमय तरीके से मर गए हैं, जैसे उनका हार्ट फेल हो गया। कोई भी यहाँ रुकने को तैयार नहीं है, सभी डर गए हैं और सांप का हवाला देकर वापस लौटना चाहते हैं। ठीक है कमांडर, यानी हमको आर्मी से भी बड़ी चीज के बारे में सोचना होगा। और सौभाग्य से मैं ऐसी एक यूनिट को जानता हूँ। Mister Nagraj Shah, manager of Snake Eyes. Yes, hello mister Shah, मैं वेस्टर्न आर्मी कमांड का in charge brigadier general Sam Handa बोल हूँ। हमने सुना है कि स्नेक आइज के गार्ड्स हाईली ट्रेंड हैं और वे किसी चीज से भी नहीं डरते सिवा मेरे। ऑफ कोर्स, हाँ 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 हाँ, हम आपको एक कॉन्ट्रैक्ट देना चाहते हैं। राजनगर के तट के पास उभरे प्राचीन नगर के बारे में तो आपने सुना ही होगा। सुना है और उसके बारे में कुछ अफवाहें भी सुन रहा हूँ। वे अफवाहें सच हैं, हमारे सैनिक तक नाकाम रहे हैं। हम उसकी सुरक्षा का जिम्मा अब उसकी सुरक्षा का जिम्मा हम आपकी एजेंसी को देना चाहते हैं। आप जो भी चार्ज बताएंगे चार्जेस बताएंगे हमें मंजूर होंगे। देश की धरोहर की सुरक्षा का दाम लगाना मुझे नहीं आता, उसकी सुरक्षा करना हमारा सौभाग्य होगा। साइंस म्यूजियम महानगर। ये देखो स्टूडेंट्स, ये हमारी वैज्ञानिक तरक्की की एक बहुत बड़ी यादगार है। हजारों वर्ष पूर्व बनाया गया फ्रीक्वेंसी सिंक्रोनाइजर, उस वक्त इसका क्या नाम था ये हम नहीं जानते। इससे क्या करते थे सर? ये बताना जरा मुश्किल है बेटे। मुश्किल स्वाभाविक थी। प्राचीन लेखों के अनुसार प्राचीन काल में हमारा विज्ञान काफी उन्नत और सरल था, पर वह सारा ज्ञान न जाने कहाँ खो चुका है। इसलिए आज के लोग प्राचीन वस्तुओं का विश्लेषण कर ही नहीं पाते। इनकी बातों पर यकीन ना करना बच्चों। आज से चार साल पहले जब मैं यहाँ आया था तब इस यंत्र के ऊपरी हिस्से में एक दरार थी, क्रैक, पर अब वह क्रैक गायब है। व्हाट? क्रैक अपने आप कैसे बढ़ सकता है? पर चीज तो बदली जा सकती है ना। ये प्राचीन चीजों के यहाँ पर मॉडल लगकर हमको बेवकूफ बनाते हैं। मुझे तो लगता है कि ये पूरा म्यूजियम एक बड़ा धोखा है, हमको ये यकीन दिलाने के लिए कि प्राचीन काल में हमारी सभ्यता आज से कहीं ज्यादा उन्नत थी। हम तो हम तो जो बुक्स में लिखा है वही पढ़ाते हैं। आगे आओ बच्चों, इनकी बातों पर ध्यान मत दो। क्या उस आदमी की बात सच हो सकती है? अगर ऐसा हुआ तो गजब हो जाएगा। असली बात का पता करना ही होगा। म्यूजियम को तुरंत खाली करवाओ, यहाँ पर हर तरह की एंट्री बैन करवा दो। क्यों सर, कोई बम मिला है क्या? बम चोरी हुआ है। कौन सा बम सर? म्यूजियम में तो बम का एग्जिबिट ही नहीं है। जितना कहा गया उतना करो, क्विक।
अधिकारियों को आज उस बम की गूंज सुनाई दे रही थी जो तीन चार साल पहले फट चुका था। क्या आप दावे के साथ कह सकते हैं कि वह हज़ारों साल पुराना गैजेट वर्किंग ऑर्डर में नहीं था? स्पष्ट है कि नहीं होगा। मुझे पक्का यकीन है कि कोई इसकी स्मृति चिन्ह के तौर पर ले गया है। इस निशान को पहचानते हैं आप? इसको तो बच्चा बच्चा जानता है। यह विश्वव्यापी कट्टर आतंकवादी संगठन सारनाथी का निशान है। यह निशान नकली मोटर पर गुदा था, यानी वह यंत्र सारनाथी ले गया है। पर वे उस यंत्र का करेंगे क्या? वह तो बस एक एंटीक पीस की तरह करोड़ों में बिक सकता है। वैसे भी इसका, उसका लीडर तो सर्टिफाइड पागल है। सारनदे का लीडर मैग्नम पागल नहीं है, जुनूनी है। वह यह सच में यकीन करता है कि आज से हज़ारों साल, हज़ारों वर्ष पहले का विज्ञान आज से काफ़ी उन्नत था, इसलिए वह हमारी प्रगति के सारे निशानों को मिटाकर लोगों को उसी युग में ले जाना चाहता है। मैग्नम कोई प्लान बना रहा है, बहुत बड़ा प्लान, और समय रहते उस प्लान का पता चलना और उसका ध्वस्त होना बहुत ज़रूरी है, वरना हम सभी ध्वस्त हो जाएंगे। पर उसको रोकेगा कौन? नागराज, क्या ख्याल है आपका मिस डांगी? ये शहर बाकी प्राचीन नगरों से एकदम अलग लगता है या नहीं? मुझे तो ये एकदम अजीब सा लग रहा है, जैसे परसों ही बनाओ और काल पानी में डूबा हो। मेरी गणना के अनुसार यह शहर दस हज़ार वर्षों से भी अधिक पुराना है, और यहाँ पर मुझे मिस डांगी कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हमारे अलावा कोई सुनने वाला है ही नहीं। नहीं मिस डांगी, मुझे यहाँ पर कई उपस्थितियों का आभास हो रहा है। यह नगर अभी तक आबाद है क्योंकि मुझे इसके अंदर से कंपन आते महसूस हो रहे हैं। उफ, हम वापस द्वीप पर पहुंचने वाले हैं और ये सभी ये अभी तक गैजेट लेकर नहीं आया। अगर हम इस बार असफल हुए तो मैग्नम हमको भी मध्यकालीन युग में पहुंचा देगा। निश्चिंत रहो, हम सही समय पर आ गए हैं। हमको इस खिलौने को लाने में ज़रा सा समय लग गया। चलो ठीक है, पर इस बार हमारे सामने कोई रुकावट नहीं आनी चाहिए। तुमको पक्का पता है कि उस द्वीप पर हमें देखने वाला कोई नहीं होगा? नहीं होगा। जब आर्मी वहां से डरकर भाग खड़ी हुई तो फिर कौन उस द्वीप पर आने की हिम्मत करेगा? पर मैं फिर भी कोई चांस लेना नहीं चाहता। अगर उस द्वीप पर कोई मरा मरी मछली भी होगी तो हमें पता चल जाएगा। अभी तक तो इस द्वीप पर कोई नजर नहीं आ रहा है। अच्छी बात है, क्योंकि हमें अब इस नगर के केंद्र तक जाना है और उसमें वक्त लग सकता है। हमें जल्दी करनी होगी। क्या हुआ? यहाँ पर कोई है? कौन? कौन है जो आर्मी से भी ज़्यादा हिम्मती है? पता नहीं, शायद खजाने की खोज में आए लुटेरे हों। सिर्फ वही ऐसे शख्स हैं जिनका लालच उनको हिम्मत देता है, पर लालच सिर्फ हिम्मत ही नहीं, मौत भी देता है। यह द्वीप बहुत बड़ा है, हम उनको नज़रअंदाज भी तो कर सकते हैं। नहीं, वे ठीक वहीं पर खड़े हैं जहां पर हमें जाना है। एक मिनट, उन्होंने अब तक तुम्हारी ग्लाइडर आइज को देखकर किसी को इन्फॉर्म तो नहीं कर दिया होगा? नहीं। इतने पक्के यकीन का कारण? क्योंकि वे उनको देख ही नहीं सकते। क्या देख रहे हो शाह? मुझे तरंगें महसूस हो रही हैं, शक्तिशाली तरंगें। खतरा है।
आ, उ, आई। हो गया अपना रास्ता साफ। अब चलो, इससे पहले कि कुछ और लालच के मारे यहाँ आतंक के, हमको अपना काम पूरा कर लेना चाहिए। उफ, ये क्या हुआ था? एक पल के लिए आंखों के आगे अंधेरा छा गया था। इन पर गामा रेज का कोई असर नहीं हुआ, क्यों? गामा रेज से तो कोई भी इंसान नहीं बच सकता। जानता हूं, इसका सिर्फ एक ही अर्थ है, और वह ये कि यह मानव नहीं है। अच्छा हुआ कि मैंने सही समय पर कवच एक्टिवेट कर दिया था, यह हमको नहीं देख सकते। चलो अब फटाफट अपना काम करो और यहाँ से निकल लो। यहाँ पर कुछ है, मुझे मिलने वाली तरंगें और भी ज़्यादा शक्तिशाली हो गई हैं। यह शख्स, वह शख्स ये भूल गया कि वे तो इन सर्पों की नज़रों से ओझल हो सकते थे, लेकिन ज़मीन ओझल नहीं हो सकती थी। यहाँ पर कुछ है, चिंता की बात नहीं है, यह हमें ना तो देख सकता है और ना ही महसूस कर सकते हैं, और हम भी इनको छू नहीं सकते। यह ठीक उसी जगह पर खड़ा है जहां पर हमको काम करना है। अगर काम पूरा करना है तो हमें सामने आना ही होगा। कोई दिक्कत तो नहीं होगी ना? कोई नहीं, यंत्र तुम रखो, मैं इनको संभाल लूंगा, और अगर मार ना पाया तो दूर ले जाऊंगा। तब तक तुम अपना काम कर लेना। तो ये बात थी, यहाँ पर जो कुछ भी है जमीन के नीचे है। आह, पर यह आक्रामक क्यों है? हमने तो इस पर हमला नहीं किया, उन सैनिकों ने भी नहीं किया था जिनकी इसने अकारण जान ले ली। इसके अंदर काफी गर्मी है, इसको ठंडा करना जरूरी है। अरे कहाँ गया? अरे क्या किया तुमने इसके साथ? बस इसके दिमाग में पैदा होने वाले इलेक्ट्रिक सिग्नल्स को ब्लॉक कर दिया। अगर तुम चाहो तो मैं तुमको भी ऐसी ही अच्छी नींद दिला सकता हूँ। अमोर इस काम में एक्सपर्ट है। अमोर छोटा सा नाम है मेरा, अपने नाम को थोड़ा सा बड़ा कर लो। अमोर की जगह नो मोर रख लो। अमोर अपना नाम बढ़ाता नहीं बल्कि दूसरों का मिटाता है। तुम में कुछ अलग बात ज़रूर है, लेकिन फिर भी तुम मेरे यंत्रवार से नहीं बच पाओ, तंत्रवार से नहीं बच पाओगे। तंत्र मंत्र की ध्वनिक शक्तियों को हम डिकोड कर चुके हैं और उनको अपने अनुसार प्रयोग करने का तरीका भी ढूंढ चुके हैं। ऐसे अरे इसकी मौत तूने अपने सिर ऊपर ले ली। चलो मरना तो तुझे भी था ही, थोड़ा आगे पीछे मरने में कोई बुराई नहीं। नहीं, ये ये नहीं हो सकता। तू तू नागराज नहीं हो सकता, ये ये धोखा है। भला नागराज यहां पर कैसे आ सकता है? तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं नागराज और super commando ध्रुव के टू इन वन कॉमिक विशेषांक AVSHESH के तीसरे भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।